बहुती अलग किसम की फील्ड लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बास गतरनाथ गेन और सीधा बल्ले बास के शरीप पे लगी यह बहुती कठिन फील्ड है गेन बासी करने के लिए गेन बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी यह शॉट गया हवा में और ग्रैक ने भी गया चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बाँ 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 विस फोटा गेन बाजी फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है और यह तो बहुत नजदीक है बहुत करीब और आउट अपने पार्टनर से बात करने के बाद उन्होंने फैसला लिया है डियारस रिव्यू ना लेने का एक लंबा रास्ता तैय कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए बल्ले बाद अपनी पहली गेंगी तैयारी करते हुए बहुत ही आक्रामक बल्ले बास है ये विशो क्रिकेट में अमपार का इशारा वाइट बॉल गेंदबास अपने पसंदीदा छोर से गेंदबास ही कर रहे हैं और ये स्टंप्ट बाहर निकलने की कोशिश थी यहां बल्ले बास की यही और बहुत ही अच्छी स्टंपिंग बल्ले बास परवेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास और दूसरे शोर पे भी तेज गेंदबास को ही लाया जा रहा है बल्ले बास नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार फिजियों को बुलाने की आवशक्ता हो सकती है बैट्समन खायल फील्डर पॉइंट पे लगाया गया है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है स्थक्ता हुश् कि रहना बात है अ झाल पर रहे हैं जीए देवर्धित क के समने स्पर्दस्त अपील कर इभी मामला, अपर प्रिवू के लेजाएंगे यूंग चेकिव पर ऑनोबोल, चुरत रिश्च ब्रुब्ल रुब्ल्म चुरत से अंप्लीजिहें पारों स्निकोप झांथाना अज़्टा से अजाता है प्रियंग का स्सीट नहता है एंपक्त आफसाइब क्यों पंपक्ति आफसाइब विकत शतब है I'm afraid you'd need to overturn your decision. It will be you on screen now. पेजगदी के गेनवाजों को काफी असानी से खेला इन्होंने. सबर्दास्ट, काबिल अतारीफ बोलेगा. काफी रोचक फील्ड लगाई है कप्तान ने. उन्दा गेनवाजी, बल्ले वास शॉट खेलने को देख रहे हैं लेकिन गेन बल्ले से इश्क ने फर्मापारी. चूप गए इस बार. कड़े मुकाबले के लिए हम तयार हैं. चलिए चलते हैं, बल्ले बास तयार है इस पारी की पहली गेनद खेलने के लिए. निश्चत तोर पे इसकी काम नहीं कर रहे थे, बड़ी आगेनद बाजी. इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो, फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है. इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेनद बाजी करनी होगी यहां. ग्याप में खेल दिया है, दो रन की कोशिश होगी यहां. रनिंग बिट्वें दो विकेट्स बहुत ही उम्दा रही है दोने बल्ले बाजों के बीच. कफ्तान ने अतिरिक सुरक्षा के लिए डी पॉइंट लगाया है. अम्पार का इशारा हुआँ वाइट बॉल्ड बॉल. जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है, जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा. बल्लेबास अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए. आति उत्तम गेन. निराश लग रहे है वहाँ. मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझे जो अब भी फ्रीज पे ही खड़े है. उठा के खेल दिया है, गैप में गई और ये बैतरीन चौका. ये एक ऐसे बल्लेबास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं. चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे. और दूसरे शोर पे भी तेज गेन बास को ही लाया जा रहा है. बैटिंग बावर प्ले की समापती, फील्डिंग टीम अप दो से ज़्यादा फीलड डाइरे के बाहर रख सकती है. कनेक करने में नाकाम पूरी तरह मिस्स किया. बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शोर्ट खेलने की लगता है अपने एक अग्रता खुब बैठे. बढ़ी अटाइमिंग एक रण असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्ले बाज दो रण का कॉल देते हुए. बहुत ही बड़ी अटाल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दुट्विकेट्स. पावर प्ले समाप्त होने के बाद अप फील्ड तो खुल चुकी है अब इने सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए. केंद बाज ने ओवर स्टेपिंग कर दी आँपे. क्या जबरदस्त मैच या हो रहा हैं. रोमान से भरपूर दर्शक बीस्त उटस्टर की क्रिकेट कम बजा उठा रहे हैं. सिंगल लिया बल्ले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं. मेरा मानने आउट हैं. भैतरी इन फील्डें का मुझा रक्षे तरक्षक द्वारा. बहुती निराश लग रहे हैं. यही एक चीज बिलकुल नहीं चाहेंगे. रन आउट. बल्ले बाज निश्चित रूप से दोरन ले सकते हैं. बहुती बड़ी अतालमेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में. अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स. इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने. हवा में उठा थिया है और ये छे रन. कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास. और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे. अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटान है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ. मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए.